I really don't know how people ruined a movie by commenting very badly. The movie is very special and still so well written. आपको तो पता ही चल गया होगा थंबनेल और टाइटल देख के कि हम किस मूवी के बारे में आज रिव्यू करने वाले हैं। The movie is Sanam Teri Kasam, जिसमें एक्टर हैं Harshvardhan Rane and actress Mawra Hocane, जो एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस हैं। जब मैं इस मूवी का रिव्यू देखा था I think in 2016, then I decided not to watch because movie में जिस्ट अच्छा नहीं है तो Story लाइन अच्छा नहीं रहेगा, तो देखने में टाइम वेस्ट। बट ये लॉकडाउन में बोर होने से अच्छा एक मूवी या सीरीज ख़त्म कर दो। तो मैक्सिमम सीरीज तो मैं देख चुका था इन this 2 years lockdown में। बस ऐसे आज मॉर्निंग में बैठ के कुछ तो ब्राउज कर रहा था मूवी के बारे में और कुछ रिव्यू देख रहा था, तो ये मूवी का नाम वो लिस्ट में आया, तो सोचा आज इसको देखा जाए। और मैं सोचा था स्किप करते करते देखूंगा क्योंकि 2.5 आवर्स का मूवी या 2 आवर्स का मूवी उसको मैं हाफ एन आवर में ख़त्म कर दूं तो एटलीस्ट नेक्स्ट मूवी या सीरीज में जंप कर सकूं। But you don't believe, the movie is really good and even I didn't skip 1 second while watching this. अभी ज़्यादा बकवास ना करके हम चलते हैं मूवी के रिव्यू करते हैं। आपको love या रोमांटिक जॉनर वाला मूवी थोड़ा सा भी पसंद है तो this is a very good gift for you. और डूड, दिल से देखना इन सब के एक्टिंग। मूवी में जो मेन कैरेक्टर है इंदरलाल परिहार, जिनके साथ ऐसे एक घटना हुई थी बचपन में, जिसके लिए आज भी उनके सोसाइटी में उनका इंप्रेशन अच्छा नहीं है और उनका जो very bad addiction towards alcohol and reckless behaviour वो भी थोड़ा सही नहीं है मतलब सोसाइटी में। तो इसलिए सोसाइटी मेंबर्स भी उनसे दूर ही रहना पसंद करते हैं ज़्यादातर। और हम आते हैं सेकंड मेन कैरेक्टर जो फीमेल कैरेक्टर है, सरस्वती पार्थसारथी उर्फ शरू, जो extremely traditional and Brahmin family से बिलोंग करती है। उनके लाइफ में भी कोई कम आफत नहीं जितना इंदर के लाइफ में है। सरू की शादी नहीं हो पा रही है, जिन्होंने भी आए सरू को देखने वो रिजेक्ट कर रहे हैं क्योंकि वो थोड़ा ओल्ड फैशन एंड अनअपीलिंग दिखती है। ऊपर से उसकी छोटी बहन के फियांसे भी प्रेशर डालता है कि उनके शादी कर ले, मतलब उनके जो कावेरी और उनके जो फियांसे उनका शादी करने के लिए। बट इन दोनों के पापा बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं। उनका मानना था कि जब तक बड़ी बेटी का शादी नहीं होती तब तक छोटी घर पर रहेगी।
फिर होती है मूवी में ट्रेजेडी, कैसे सरू इंदर से मुलाकात होता है, फिर क्यों सरू के पापा सरू जिंदा होते हुए भी उनके फोटो में फूल का माला हमेशा डालते हैं, फिर सरू कैसे सब खुद मैनेज करती है, ये सबके आंसर चाहिए तो आपको ये मूवी देखना ही होगा। मूवी के एंडिंग में थोड़ा सा ही सीन, मतलब इमोशनल सीन डाल दिए। Overall movie is very nice.
मज़ा आया।
मूवी के गाने बहुत मेलोडियस हैं और you will definitely like, it's likeable.
लेकिन अगर सामने वाला रेसिप्रोकेट ही नहीं करेगा तो मैं क्या कर सकती हूँ?
Sweet, simple, heart warming love story है ये। इन दोनों के जो कैरेक्टर इंदर और सरू के जो केमिस्ट्री है, इस वजह से आपको जरूर देखना चाहिए मूवी। आप सोचिए, मूवी इतनी बेकार होती तो क्या IMDb ने इसको 8 आउट ऑफ 10 रेटिंग देता कभी?
मुझे तो बहुत अच्छी लगी है और बहुत अच्छी, जो हमने सुना हुआ था कि लोगों ने कहा कि जी बहुत ख़राब है, लेकिन रियली बहुत अच्छी मूवी है।
बहुत आला थी ये कि ना रोमांटिक टाइप थी, तो थोड़ा सा लास्ट में रोना धोना हो गया।
एक्टिंग जो मुझे पसंद आई, मुझे दोनों की पसंद आई।
Mawra Hocane की। Mawra, the Pakistani actress.
Mawra की एक्टिंग सुपर्ब।
बस आप मूवी देखिए, अच्छे लगे तो हमें कमेंट कर दीजिए। तो चलते हैं, अभी रिव्यू ख़त्म और हम भी एक रेटिंग देते हैं पहले से। So I will give 9 out of 10। आप भी अपना जो रेटिंग है आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं। ये रिव्यू अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किए तो कोई गल नहीं, आराम से कर लेना टाइम निकाल के। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट रिव्यू के साथ। बाय बाय, नमस्ते, खुदा हाफिज़, love you all.
देखो ना इंदर, मेरे इतने सुंदर होने के बाद भी कोई मुझसे शादी नहीं करना चाहता।